नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। न्यूज़ तो आपने सुनी होगी कि matchbox के जो प्राइसेस हैं वो डबल होने वाले हैं। कहा जा रहा है कि चौदह साल के बाद ये प्राइसेस डबल किए जाएंगे। अभी तक हर चीज़ के प्राइसेस आपको बढ़ते दिख रहे थे, इनफैक्ट थोड़े दिन पहले तो आपको पेट्रोल के प्राइस कम होते दिखे होंगे, लेकिन यहाँ पे matchbox के प्राइस डबल होने वाले हैं। तो जानते हैं एग्जैक्टली कि matchbox के प्राइसेस क्यों डबल हो रहे हैं, क्या रीजंस हैं इसके पीछे। और सबसे बड़ी बात है कि हम इस वीडियो का डिस्कस कर क्यों रहे हैं, matchbox के प्राइस डबल होने से हमारे exam का क्या लेना देना। बिल्कुल लेना देना है, क्योंकि जब इस तरह के डेवलपमेंट्स होते हैं तो कुछ साइंस रिलेटेड टॉपिक्स UPSC आपसे पूछ लेती है, कुछ केमिस्ट्री रिलेटेड टॉपिक्स आपसे पूछ लेती है, क्वेश्चंस पूछ लेती है और कुछ हिस्टोरिकली भी बातें आपसे पूछ लेती है। तो इस वीडियो में हम ज़्यादा फोकस ये करेंगे कि क्या यहाँ पे मटेरियल यूज़ किया जाता है matchbox में, किस तरह के केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं, किस तरह से इसका आविष्कार हुआ, इन्वेंशन। हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जो सेफ्टी मैच का जो कॉन्सेप्ट आया, ये कैसे सेफ्टी matchbox बना और जो एक ऐसी चीज़ जो फायर का काम करती है उसमें सेफ्टी वर्ड क्यों डालना पड़ा। मैन्युफैक्चरर्स का ये कहना है कि देखो हम मजबूर थे प्राइसेस बढ़ाने में, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था, हम काफ़ी लंबे समय से महंगाई झेल रहे हैं, बहुत सारे इनपुट्स महंगे होते जा रहे हैं, लेबर कॉस्ट बढ़ती जा रही है, जीएसटी यहाँ पे आ गया और ओवर द टाइम हमने matchbox में जो नंबर ऑफ मैस्टिक्स हैं उसको कम करने की कोशिश की, लेकिन फाइनली हमें अब हार के प्राइसेस बढ़ाने पड़ रहे हैं। लगभग चौदह साल के बाद आप देख रहे हैं प्राइसेस बढ़ाए जा रहे हैं। जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में। इसके पीडीएफ्स आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, मुझे आप एट द रेट कपिल से आप पे भी फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दिवाली सेल हमारी है, खत्म होने वाली है, eighth of November last date है, इसको ज़रूर परचेज कीजिए। अब बात है कि चालीस साल पहले जो matchbox के प्राइस थे और अब जो प्राइस है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं दिखेगा। चालीस साल पहले प्राइसेस जो है पच्चीस पैसे हुआ करते थे, आज दिसंबर फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जाके दो रुपये होंगे। तो लगभग ये जो एट टाइम्स का प्राइस आप यहाँ पे देख रहे हैं वो इन्फ्लेशन से मैच होता नहीं दिख रहा। चालीस साल पहले जो चीज़ें कुछ एक, एक रुपये की रही होंगी, आज वो शायद पचास रुपये होंगी, उनमें पचास टाइम्स का फ़र्क आ गया। लेकिन यहाँ सिर्फ और सिर्फ आप देखेंगे आठ टाइम का फ़र्क। एक ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है matchbox, आपके घर में डेली यूज़ होती है, डेली हम इसको कहीं ना कहीं परचेज करके लाते हैं। हमारे डेली के संसाधनों का ये एक इंपॉर्टेंट या डेली के यूटिलाइजेशंस का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। कहा जाता है यूबिक्विटस है इंडियन की इंडियन डेमोग्राफी को लेके, हाउस पर्पस के लिए, रिलीजियस पर्पस के लिए, पर्सनल रीजंस के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। सबसे बड़ी बात है कि अगर आप शॉपकीपर्स को देखेंगे तो वो उसको एज अ ऑल्टरनेट यूज़ करते हैं चेंज के। ना छुट्टा नहीं होता तो matchbox ले जाओ, दस रुपये का सामान लिया, तीन रुपये बचे हैं तो तीन माचिस के डिब्बे दे दीजिए। तो ये भी इसका एक काफ़ी लंबा पर्पस है। आपने देखा होगा बहुत सारी matchbox आप इस तरह से ले आते होंगे। जानेंगे एग्जैक्टली इसकी हिस्ट्री क्या है। देखो हिस्ट्री अगर हम बात करें तो इसकी ट्रेसेबल हिस्ट्री जो है हमें सिक्सटीन सिक्सटी नाइन से मिलती है। अगर आप एंशिएंट चाइना की बात करें, नॉर्दर्न एंशिएंट चाइना की बात करें, तो वहाँ कहा जाता है वहाँ की वुमेन अपने घर में स्टोव लिट करने के लिए कुछ केमिकल्स को स्टिक पे लगा के यूज़ करती थी, लेकिन उसके बहुत ट्रेसेस हमारे पास नहीं है, हिस्ट्री हमारे पास नहीं है कि उसमें कौन से केमिकल्स थे। ये कहा जाता है कि वो मिक्सचर ऑफ केमिकल्स की कोटिंग हुआ करती थी जो लकड़ी के ऊपर यूज़ किया जाता था। इसकी जो ट्रेसेबल हिस्ट्री आपको मिलेगी वो आपको मिलेगी सिक्सटीन सिक्सटी नाइन से, जो एक हेनिंग ब्रांट करके एक यूरोपियन केमिस्ट थे जिन जो अपने आप को अल्केमिस्ट भी कहते थे, उन्होंने फॉस्फोरस की प्रॉपर्टीज़ को पहली बार डिस्कवर किया। उन्होंने कहा कि जो फॉस्फोरस है इसमें फ्लेमेबल प्रॉपर्टीज़ हैं। आपको याद होगा रेड और वाइट दो तरह की फॉस्फोरस यहाँ पे अवेलेबल है हमारी यूनिवर्स में, जिसको हमारे साइंटिस्ट जो हैं यूज़ करते हैं, इस अर्थ पे अवेलेबल है जिसको साइंटिस्ट यूज़ करते हैं। तो यही उन्होंने देखा कि फॉस्फोरस जो है वो फ्लेमेबल है और उसको यूज़ किया जा सकता है इस तरह के matchbox में। अभी तक ये matchbox जो है फ्लेमेबल तो बन रहा था लेकिन सेफ्टी नहीं था। इसके पीछे भी एक लंबी हिस्ट्री है, बहुत सारे साइंटिस्ट या केमिस्ट इसको ओवर द टाइम इवॉल्व करते रह गए और फाइनली एक सेफ्टी matchbox जो है वो डिस्कवर हुई। जैसे हम बात करें पेरिशियन जीन चैंसल की, इन्होंने एक safe to use wooden match box बना तो ली थी, लेकिन इनके साथ प्रॉब्लम क्या थी कि इनका जो मेथड था उससे एक वॉयलेंट केमिकल रिएक्शन होता था और उससे पोटेशियम जो है <clears throat> पोटेशियम क्लोरेट वहाँ पे यूज़ किया जाता था, सल्फर यूज़ किया जाता था और साथ ही साथ सल्फ्यूरिक एसिड यूज़ किया जाता था जो सेफ नहीं था। अब ये कहते थे कि ये सेफ है लेकिन वो टॉक्सिक बहुत होता था। जब बात होती थी सेफ्टी की तो ठीक है वो जलने में ठीक होता था, लेकिन जो केमिकल्स यूज़ होते थे ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होते थे ह्यूमन टच के लिए या फिर ह्यूमन ह्यूमन यूज़ के लिए। अब इसके बाद एक और नया सॉल्यूशन लाया गया, जॉन वॉल्कर करके एक इंग्लिश केमिस्ट थे, उन्होंने एक पहली बार फ्रिक्शन मैच को यूज़ किया। जो आज आप मॉडर्न matchbox देखते हैं उसको जब आप रब करते हैं स्टिक को ऊपर तो वो उसको हम कहते हैं फ्रिक्शन मैच, यानी वहाँ फ्रिक्शन से जो लाइट है, जो फायर है वो प्रोड्यूस होती है। तो उन्होंने कंबाइन किया मिक्सचर को सल्फर के और बाकी मटेरियल्स को, उसको कोट किया वुडन स्टिक पे और रगड पेपर पे, एक हार्ड पेपर पे उसको उन्होंने फ्रिक्शन के थ्रू यूज करने की कोशिश की और पहली बार वहां पे फॉस्फोरस जो है वो लगाया गया था। प्रॉब्लम क्या आता है कि उन्होंने वाइट फॉस्फोरस लगा दिया। वाइट फॉस्फोरस जैसे आप जानते हैं सेल्फ इग्नाइटेबल होता है, खुद से अपने आप को आग लगा लेता है अगर वो रूम एनवायरनमेंट में भी पड़ा होता है। तो इसमें क्या होता था कि इसमें दिक्कत ये आती थी कि ये खुद से कई बार इग्नाइट हो जाता था और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इश्यूज होने लगे। तो ये जो उनका कॉन्सेप्ट था ये बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ। और दूसरी बात है कि उसमें सल्फ़र उन्होंने यूज़ किया था। अब सल्फ़र के साथ क्या दिक्कत आती थी कि सल्फ़र बहुत ज़्यादा फ्लेम दे देता था और एकदम से हीट बढ़ा देता और बहुत ज़्यादा आग उसमें वो पकड़ लेता। तो उससे क्या होता था कि मैस्टिक पतली होती थी और आग ज़्यादा लग जाती थी तो वो टूट के गिर जाती थी और लोगों का काम नहीं हो पाता होगा। आपने नोटिस किया होगा जब आप मैस्टिक जलाते हैं तो एक कंसिस्टेंट फ्लेम पे वो थोड़ी देर तक जलती है, जिससे क्या होता है कि आपका जो भी काम है, आप कैंडल लिट कर रहे हैं, आप स्टोव लिट कर रहे हैं, तो आपका काम हो जाता है। अब सोचिए वो फ्लेम बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो भी दिक्कत, और वो फ्लेम वो मैस्टिक जल्दी से जल के ख़त्म हो जाए तब भी वेस्टेज, और ना जले तब भी वेस्टेज है। तो वो एक बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी था जो हमें ओवर द टाइम बहुत सारे केमिस्ट बता देगा। इनफैक्ट इसके बाद चार्ल्स सोरिया भी एक केमिस्ट थे, उन्होंने भी पहली बार वाइट फॉस्फोरस मिक्स मैच को यूज़ करने की कोशिश की, लेकिन वही बात है कि सक्सेसफुल वाइट फॉस्फोरस नहीं हो पा रही थी। हम पहले भी देख चुके हैं कि पहले फॉस्फोरस को सल्फर के साथ यूज़ किया गया तो प्रॉब्लम थी, अब सिर्फ वाइट फॉस्फोरस यूज़ की गई तो ये और ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। इनफैक्ट ये वाइट फॉस्फोरस की जो मैस्टिक थी उसको तो बैन करना पड़ा क्योंकि ये अपने आप पड़े पड़े इसमें आग लग जाती थी, सेल्फ फ्लेमेबल ये हो गई। तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इश्यूज होने लगे लोगों को और इसलिए इसको अल्टीमेटली बैन करना पड़ा। अब बात आती है, अभी तक हमने फ्रिक्शन matchbox तो समझ लिया कि फ्रिक्शन तो चलो यहाँ आते आते बन गया था, लेकिन ये सेफ्टी इसमें कैसे इंश्योर की जाए। आपने होम लाइट की डिब्बे देखी होगी, उस पर matchbox पे लिखा होता है सेफ्टी मैच लाइट्स। अब ये सेफ्टी कंपोनेंट बड़ा मिसिंग था। अब बार बार यही रिसर्च चल रही थी पूरे यूरोप में कि देखो माचिस की डिब्बी तो बना दी है, लेकिन ये सेफ्टी कैसे बना, मतलब इसमें सेफ्टी कैसे रखें, कोई खुद से जल जाती है, कोई बहुत ज़्यादा जलने लग जाती है, कोई जलती नहीं है, तो अल्टीमेटली प्रॉब्लम सबके साथ सेम है। तो फिर एक स्वीडन के गुस्ताफ एरिक पैश करके एक केमिकल, एक केमिस्ट थे, ठीक है, उन्होंने अपने दोस्त के साथ एडवर्ड के साथ एक सेफ्टी मैच का आविष्कार किया, उसको डिस्कवर किया फाइनली। और सबसे बड़ी बात है ये सेफ्टी मैच जो है नॉन टॉक्सिक थी। अभी तक हमने देखा जो matchbox आ रहे थे वो सल्फर वगैरह उनमें था, तो वो काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक थी। तो ये पहली बार जिसमें ऐसी मैच जिसमें सेल्फ इग्नाइटिंग कैपेसिटी ना हो और सबसे बड़ी बात है चीप हो, ईजी टू यूज हो और नॉन टॉक्सिक इन नेचर हो। अब ये बना कैसे? उन्होंने क्या किया, फॉस्फोरस की कोटिंग ली और उसको स्मॉल मैचेस पे लगाया। अल्टीमेटली क्या हुआ, ये जो रेड हेड्स आज आप देखते हैं ना कि माचिस के जो तीली होती है उसके ऊपर जो रेड हेड होता है, ये रेड फॉस्फोरस के जो हेड्स हैं ये बेसिकली यहाँ पे पहली बार लगाए गए। तो इस तरह का कुछ फाइनल डिब्बा बन गया है और ये है आपके सेफ्टी मैच। तो इस तरह पहली बार आप कह सकते हैं कि जो आज यूज़ होने वाली मॉडर्न डे matchbox है उसका आविष्कार स्वीडन से किया गया। तो स्वीडन से वो भारत पहुंची, भारत में ब्रिटिशर्स उसको लेके आए। तो भारत में एक ब्रिटिशर्स ने कंपनी लगाई हुई थी विमको करके कोलकाता में, जो पूरे भारत में ये प्रोड्यूस कर रही थी और बाहर भी एक्सपोर्ट कर रही थी। भारत में लकड़ी यूज़ करके इसको एक्सपोर्ट भी कर रही थी। और वहाँ पे दो लेबरर्स थे, उन्होंने सीखा इस काम को और वहाँ से सीख के उन्होंने तमिलनाडु जाके इस फैक्ट्री को लगा लिया। और आज भी कहा जाता है कि जो नाइन्टी परसेंट जो matchbox प्रोडक्शन है, मैन्युफैक्चरिंग है, वो तमिलनाडु रीजन से ही होता है, क्योंकि वहाँ लेबर चीप है, वहाँ लकड़ी अवेलेबल है, ड्राई लैंड है, ठीक है, तो वहाँ ड्राई वुड अवेलेबल हो जाती है और ईजिली वहाँ से आप एक्सपोर्ट कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे कॉस्ट जो है मैन्युफैक्चरिंग की कम पड़ती है। तो साउथ सेंट्रल रीजन जो है वहाँ पे एडिक्वेट रेनफॉल नहीं होने की वजह से, ड्राई एग्रीकल्चर होने की वजह से, ईजी अवेलेबल लेबर होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग इसकी वहाँ। इनफैक्ट अगर आप यूरोप में भी देखेंगे तो यूरोप में भी ये उन्हीं कंट्रीज़ में प्रोड्यूस की गई जहाँ पे लेबर चीप थी और सबसे बड़ी बात जहाँ पे चाइल्ड लेबर अवेलेबल थी। आज भी, अब तो खैर बैन है, लेकिन अधिकतर आपने देखा कि चाइल्ड लेबर इस इंडस्ट्रीज़ में चाइल्ड को काफ़ी ज़्यादा लेबर की तरह यूज़ किया जाता है। अब तमिलनाडु में इसको ऑटोमेटिक मशीन से भी बनाया जाता है, हैंडमेड भी बनाया जाता है, सेमी ऑटोमेटिक भी बनाया जाता है। तो अल्टीमेटली जो है इसका प्रोडक्शन काफ़ी लंबे समय से अब कहा जा रहा है कि कम होता जा रहा है। लेबरर्स जो हैं वो अब अनएम्प्लॉयड होते जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि इसमें काफ़ी बड़ी मात्रा में लगभग 90 परसेंट जो लेबर है वो वुमेन एम्प्लॉयड है, तो वुमेन के लाइवलीहुड को भी ये थ्रेट दे रहा है। इनफैक्ट अभी आप बात करें कि चौदह की रॉ रॉ मटेरियल्स हैं जिनके प्राइसेस बढ़ गए, इसकी वजह से इसके प्राइस जो है वो डबल करने पड़ गए। अब एक बार देखो चौदह की रॉ मटेरियल्स क्या क्या हैं, इस पर भी यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछ सकती है कौन कौन से केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं। देखो सबसे पहला इसमें इंपॉर्टेंट केमिकल है वुड। वुड बेसिकली ऐसा होना चाहिए जो केमिकल्स को एब्जॉर्ब कर ले, वो ना बहुत ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा थिन होना चाहिए, ना थिक होना चाहिए, ना थिन होना चाहिए, वो ऑप्टिमम होना चाहिए कि जैसे ही मैच स्ट्रक हो वो टूटे भी नहीं और उसमें आग भी लग जाए। यूजुअली इसके लिए जो स्ट्रेट ग्रेन्ड वुड्स होती हैं उसको यूज़ किया जाता है और इसको रेडिली स्टिक्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। और दो तरह के पेड़ इस्तेमाल होते हैं यहाँ पे, एस्पन का ट्री और वाइट पाइन, ये ऐसे दो कॉमन वुड्स हैं जो मैच मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किया जाता है। दूसरी बात है, इसको अमोनियम फॉस्फेट में डिप किया जाता है जिससे फायर रिटार्डेंट हो जाती है। मतलब आप देखेंगे जो लकड़ी होती है उसके ऊपर अमोनियम फॉस्फेट लगा होता है जिससे आग तो वो पकड़ता है लेकिन बहुत जल्दी से नहीं जल, जलता। भाई लकड़ी जल्दी जल जाती है, पतली लकड़ी होती है, तो वो एक ऑप्टिमम टेम्परेचर पे, ऑप्टिमम फायर पे जलता रहता है। इससे क्या होगा, स्मॉल्डरिंग नहीं होती, जल्दी से आपकी जो माचिस की तिल्ली है वो खत्म नहीं होती, स्लोली स्लोली जलती रहती है। अब इसके बाद आप देखेंगे जो स्ट्राइकिंग एंड होता है, जहाँ पे जो आप इसको स्ट्राइक करते हैं, जो ऊपर एक हेड बना होता है उस पर हॉट पैराफिन लगी होती है। हॉट पैराफिन से क्या होता है, एक ऑप्टिमम टेम्परेचर क्रिएट किया जाता है और वो टेम्परेचर जो है वो पीछे लकड़ी पे पास कर दिया जाता है। साथ ही साथ जहाँ पे आप इसको घिसते हैं वो जो डिब्बा होता है उस पर रेड फॉस्फोरस होता है, पाउडर्ड ग्लास होता है, साथ में गम अरेबिक होती है और यूरियल फॉर्मल होता है, यूरिया फॉर्मल होता है। अब ये रेड फॉस्फोरस क्या करता है, जब आप मैच इस पर रब करते हैं, लेटेस्ट से अगर ये बॉक्स है, आप बॉक्स पे यहाँ जब मैच रब करते हैं तो ये रेड फॉस्फोरस वाइट फॉस्फोरस में कन्वर्ट हो जाता है और यहाँ पे फायर जो है प्रोड्यूस हो जाती है। इसी के साथ साथ यहाँ पे पोटेशियम क्लोरेट भी लगाया जाता है। पोटेशियम क्लोरेट क्या होता है कि टेम्परेचर को बढ़ा देता है, जिससे कि जल्दी से आप देखते होंगे कई बार माचिस को आप बार बार तिली को घिसते हैं डिब्बी पे और फिर भी आग नहीं लगती, क्योंकि वहाँ पे पोटेशियम क्लोरेट की कमी होती है और वो आग नहीं पकड़ पाता। आग ऑप्टिमम नहीं पकड़ पाया आपने, एक बार उसको घिसा, एक बार आपने उसको स्ट्राइक किया और एक बार में आग पकड़ ले, तो इसके लिए ऑप्टिमम मात्रा में पोटेशियम क्लोरेट होना नेसेसरी है। वो एक ऑप्टिमम टेम्परेचर दे देता है और वहाँ पे आग जो है वो लग जाती है। और कंबशन का जो प्रोसेस हम कहें matchbox में, अगर क्वेश्चन इस तरह से आ जाए कि मैच स्टिक में कंबशन का प्रोसेस इसमें से कौन सा मटेरियल करता है, तो आप बता सकते हैं पोटेशियम क्लोरेट जो है वो इस कंबशन के प्रोसेस को आगे बढ़ाता है। नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, ये कंबशन करता है, फिर red red phosphorus white phosphorus में कन्वर्ट होता है, वो आग लगाता है, आग जो है वो आपकी हॉट पैराफिन वैक्स पकड़ती है और फिर लकड़ी तक वो आग ले जाती है। तो इस तरह से पूरी matchbox की जो केमिस्ट्री है वो सिंपल आपके सामने सरल हो जाती है और आप matchbox को यूज़ कर पाते हैं। अब तमिलनाडु के जो मैन्युफैक्चरर हैं काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हैं, काफ़ी जॉब लॉसेस हो रहे हैं। वो कह रहे हैं पेंडेमिक आया, फिर जीएसटी पहले आ गया, क्राइसिस थी, लगभग एक काफ़ी बड़ी लेबर इंटेंसिव कारखाने हैं, तो यहाँ पे अगर इंडस्ट्रीज़ लेबर इंटेंसिव है तो गवर्नमेंट को थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान या इंसेंटिव्स देने पड़ेंगे, तभी एक एम्प्लॉयमेंट का जो क्राइसिस है इंडिया में वो रिजॉल्व हो पाएगा। नहीं तो अगर इस तरह की इंडस्ट्रीज़ अगर सकम कर गई तो फिर एम्प्लॉयमेंट को लेके भी काफ़ी क्राइसिस होगी। साउथ इंडिया की काफ़ी बड़ी केमिकल इंडस्ट्रीज़ में से एक मानी जाती है। इसके बाद सबसे बड़ी केमिकल इंडस्ट्री फायर क्रैकर्स की है। तो साउथ इंडिया में ये दो इंडस्ट्रीज़ हैं जो बहुत प्रोमिनेंट और काफ़ी बड़े स्तर पे वुमेन के लिए रोज़गार क्रिएट करती हैं। तो आशा करता हूँ कि ये प्राइस हाइक जो है अब एब्जॉर्ब कर ले वुमेन, जो भी वहाँ की लेबरर्स हैं उनको दोबारा से एम्प्लॉयमेंट मिल जाए, उनके जो क्राइसिस है matchbox इंडस्ट्रीज़ के वो रिजॉल्व हो जाए, गवर्नमेंट कोई ना कोई इंटरवेंशन करके इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे दे। आशा करता हूँ क्लियर हो गई होगी पूरी केमिस्ट्री आपको matchbox के पीछे की, क्या ऐसे एवोल्यूशन हुआ, कैसे यूटिलाइजेशन और कौन-कौन से केमिकल्स यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.